Hello friends, welcome to our YouTube channel Munni Das. So friends, आज के वीडियो में हम वीकली स्विंग सेटअप के ऊपर पांच बेस्ट स्टॉक्स देखने वाले हैं। तो आज हम जो जो सेक्टर से स्टॉक्स को देखने वाले हैं, एक तो है कंस्ट्रक्शन सेक्टर से, फाइनेंस सेक्टर से, ट्रांसपोर्टेशन सेक्टर से, बैंकिंग सेक्टर से एंड एल्यूमिनियम सेक्टर से आज हम पांच बेस्ट स्टॉक्स देखने वाले हैं। लेकिन उसके पहले हम Nifty50, Banknifty को एनालिसिस कर लेंगे एंड ग्लोबल मार्केट में से crude oil, dollar index and yield का भी चार्ट्स देख लेंगे, because इस तीनों का अपोजिट डायरेक्शन हमारी इंडियन मार्केट चलता है। और पिछले जो जो स्टॉक्स दिए थे उन सारे स्टॉक्स का एक झलक देख लेंगे। और दोस्तों 20 में मंडे इंडिया शेयर मार्केट बंद रहेगा because, uh, Lok Sabha election जो है उसका फिफ्थ फेज का वोटिंग है, that's why Indian market Monday के दिन बंद रहेगा। सो मंडे हॉलीडे है, ओके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल में नए हो तो please subscribe my channel and hit the bell icon.
तो पहले हम ग्लोबल मार्केट में से क्रूड ऑयल के चार्ट्स को देखने वाले हैं और ये वीकली टाइम फ्रेम पे है, फिलहाल जो ट्रेड कर रहा है 79.46 यूएसडी में। तो आप देख सकते हो इस वीक आपको क्रूड ऑयल में पॉजिटिव कैंडल देखने के लिए मिल रहा है, राइट। तो क्रूड ऑयल में इस वीक तो पॉजिटिव कैंडल बनाया, बट ओवरऑल जो है क्रूड ऑयल नेगेटिव है, because सामने जो आपको रेजिस्टेंस लेवल देखने के लिए मिल रहा है 81 से लेके 82 का लेवल्स, ये क्रूड ऑयल की रेजिस्टेंस लेवल है। तो क्रूड ऑयल को अगर ओवरऑल पॉजिटिव होना है तो क्रूड ऑयल को अपना रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट करना पड़ेगा एंड जब तक इस रेजिस्टेंस के नीचे है तब तक क्रूड ऑयल नेगेटिव है। एंड ये स्लो एंड स्टडी, ठीक है, ये अगर और भी थोड़े नीचे आता है तो ये हमारे इंडियन मार्केट के लिए और भी अच्छा होगा, ओके। तो चलिए अभी हम डॉलर इंडेक्स के चार्ट्स को देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो डॉलर इंडेक्स जो फिलहाल ट्रेड कर रहा है 104.497 यूएसडी में। तो डॉलर इंडेक्स में इस वीक हम लोगों को नेगेटिव कैंडल देखने के लिए मिला एंड डॉलर इंडेक्स जो है अपना जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है, पहले ये रेजिस्टेंस लेवल था, अभी ये रेजिस्टेंस लेवल सपोर्ट जोन में कन्वर्ट हो गया है। तो आप देख सकते हो अपना इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल को ब्रेकडाउन करके इसके नीचे क्लोजिंग दिया। तो डॉलर इंडेक्स में भी हम लोगों को नेगेटिव साइड देखने के लिए मिल रहा है, राइट। सो डॉलर इंडेक्स भी ओवरऑल जो है अच्छा है। तो चलिए अभी हम यील्ड के चार्ट्स देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो यील्ड जो फिलहाल ट्रेड कर रहा है 4.422 पीसीटी में एंड यील्ड के चार्ट्स में भी आपको इस वीक नेगेटिव कैंडल देखने के लिए मिला, बट आप देख सकते हो यील्ड जो है अपना जो सपोर्ट लेवल है, ठीक है, इसी सपोर्ट लेवल के ऊपर है एंड इधर कितना अच्छे से सपोर्ट लेके थोड़े बहुत अपसाइड गया। तो यील्ड अगर इस लेवल को ब्रेकडाउन करके नीचे आता है तो और भी अच्छा होगा। तो ओवरऑल जो है यील्ड के चार्ट में भी हम लोगों को इस वीक नेगेटिव देखने के लिए मिला, राइट। सो ये हमारे इंडियन मार्केट के लिए अच्छा है। तो चलिए अभी हम MSCI Emerging market को देखते हैं जो हमारी इंडियन मार्केट को सपोर्ट करता है। तो MSCI Emerging market का चार्ट्स आप देख सकते हो एंड MSCI Emerging market जो फिलहाल ट्रेड कर रहा है 43.79 यूएसडी में। तो आप देख सकते हो ये वीकली कैंडल आपको देखने के लिए मिला है एंड अपना जो रेजिस्टेंस लेवल है इसको ब्रेकआउट करके फिर से अपसाइड जा रहा है। सो ये इंडियन मार्केट के लिए अच्छा है। तो चलिए अभी हम Nifty50 के चार्ट्स को देख लेते हैं।
सो फ्रेंड्स, ये Nifty50 इंडेक्स का चार्ट है और ये वीकली टाइम फ्रेम पे आप देख रहे हो तो निफ्टी ने वीकली कैंडल में क्लोजिंग जो दिया है 22,500 पे। तो निफ्टी का ये वीकली कैंडल आपको देखने के लिए मिल रहा है एंड ये बुलिश कैंडल बना के क्लोजिंग दिया है। एंड आप देख सकते हो ये जो 22,500 का लेवल है ये निफ्टी का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है एंड इसी रेजिस्टेंस लेवल के पास जाके क्लोजिंग दिया है। तो नेक्स्ट वीक अगर Nifty50 ठीक है कोई स्ट्रांगली बुलिश कैंडल बना के इस लेवल को ब्रेकआउट देके क्लोजिंग देता है, सो निफ्टी अपना जो ऑल टाइम हाई है बहुत जल्दी अपना ऑल टाइम हाई को भी ब्रेकआउट कर, लेकिन इधर कोई बुलिश कैंडल बनना चाहिए क्योंकि Nifty50 ने जितने बार इस लेवल का ब्रेकआउट दिया है उसके बाद ही बियरिश रिवर्सल कैंडल स्टिक बनाया एंड दूसरा भी आप देख सकते हो डोजी कैंडल बनाया। इसलिए कोई स्ट्रांगली बुलिश कैंडल बना के इस लेवल का ब्रेकआउट अगर देगा तो बहुत जल्दी निफ्टी अपना ऑल टाइम हाई को भी ब्रेकआउट करेगा, ठीक है। तो इसलिए आपको इस चीज़ को भी ध्यान रखना है। तो अगर हम इसका मंथली चार्ट्स को देखेंगे तो मंथली कैंडल्स आप देख सकते हो Nifty50 का जो अपना ऑल टाइम हाई के पास ट्रेड कर रहा है। वैसे तो मंथली कैंडल का क्लोजिंग और भी मतलब कि 12 दिन बाकी है। ओवरऑल जो है Nifty50 का चार्ट सही है, Nifty50 पॉजिटिव साइड मूवमेंट देने की कोशिश कर रहा है और ये जो आपको लेवल देखने के लिए मिल रहा है 22,000 का लेवल्स, निफ्टी को अगर नेगेटिव होना है तो इस लेवल को ब्रेकडाउन करके नीचे आना होगा, राइट। एंड इस लेवल के ऊपर जब तक है Nifty50 तब तक पॉजिटिव है। तो चलिए अभी हम Banknifty के चार्ट्स को देख लेते हैं। सो, ये आप Banknifty इंडेक्स का वीकली चार्ट्स देख रहे हो एंड Banknifty ने इस वीक जो क्लोजिंग दिया है वीकली कैंडल में 48,199 मतलब कि 48,200 पे। तो आप देख सकते हो ये जो Banknifty का वीकली कैंडल आपको देखने के लिए मिल रहा है, ये Banknifty का जो रेजिस्टेंस लेवल है ये है 48,300 से लेके 48,500 का लेवल्स, ये Banknifty का इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है एंड इसी रेजिस्टेंस के पास जाके इसने क्लोजिंग दिया। एंड आप देख सकते हो इसी ट्रेंड लाइन में Banknifty ने कितना अच्छा सपोर्ट लेने के बाद ये अपसेट गया है, राइट। तो ये ट्रेंड लाइन सपोर्ट के जैसा काम किया एंड उसके बाद अगर Banknifty सपोज दैट नेगेटिव होना है Banknifty को तो Banknifty को इसी ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट करके नीचे आना पड़ेगा। उसके बाद दूसरा जो सपोर्ट है ये लेवल जो आपको देखने के लिए मिला है ये है 46,000 का लेवल्स। तो Banknifty का ये दूसरा सपोर्ट लेवल है। तो Banknifty को अगर नेगेटिव होना है तो Banknifty को इसी सपोर्ट लेवल को ब्रेकडाउन करना पड़ेगा। तो अभी का जो हम लोगों को सिनेरियो देखने के लिए मिला है कि Banknifty कोशिश कर रहा है अपना रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट देने में। तो Banknifty अगर स्ट्रांगली बुलिश कैंडल बना के अपना रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट दे देता है तो Banknifty में फिर से हम लोगों को जो अपना ऑल टाइम हाई बनाया 50,000 का, 50,000 पे भी ठीक है Banknifty बहुत जल्दी जाएगा। लेकिन Banknifty को इसी रेजिस्टेंस को कोई बुलिश कैंडल बना के क्लोजिंग देना पड़ेगा। अगर हम इसका मंथली चार्ट्स को देखेंगे तो मंथली कैंडल आप देख सकते हो जो अपना टॉप के पास ही ट्रेड करा है। वैसे तो मंथली कैंडल का क्लोजिंग अभी तक हुआ नहीं, ठीक है, और भी 12 डेज बाकी है। तो ओवरऑल जो है Banknifty अभी सही है एंड Banknifty को अगर फुल्ली पॉजिटिव होना है तो Banknifty को इसी रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट करके क्लोजिंग देना पड़ेगा, ठीक है। तो इस चीज़ को भी आपको ध्यान रखना है। तो ओवरऑल जो है सही है। तो चलिए अभी हम पिछले जो जो स्टॉक्स दिए थे उन सारे स्टॉक्स का एक झलक देख लेते हैं।
सो फ्रेंड्स, पिछले हमने जो जो स्टॉक्स दिए थे उनमें से जो पहला स्टॉक्स था ये था सेल, और सेल की रिटेस्ट कैंडल में हमने एनालिसिस किए थे। उसके बाद आप देख सकते हो ये जो स्टॉक्स है ये स्टॉक्स में फिर से हम लोगों को अपसाइड रैली देखने के लिए मिल रहा है। तो अगर हम लो से हाई तक मेजर करेंगे कि ये स्टॉक्स वन वीक में कितना परसेंटेज का मूवमेंट दे दिया है, तो आप देख सकते हो वन वीक में थर्टीन परसेंट का मूवमेंट दे दिया है, राइट। सो नेक्स्ट जो हमने स्टॉक्स दिए थे ये था हिंदुस्तान कॉपर। तो आप देख सकते हो ये जो स्टॉक्स है ये जो आपको कैंडल्स देखने के लिए मिले इसी कैंडल्स में हमने एनालिसिस किए थे एंड उसी एनालिसिस में मैंने ये बोला था अगर इंडेक्स में हम लोगों को फॉल देखने के लिए मिलता है तो दोस्तों आपको रिटेस्ट के लिए वेट करना है। अगर इंडेक्स में पॉजिटिव होता है तो क्या करना है आपको, आपको ये जो आपको लेवल देखने के लिए मिला है इस लेवल का अगर ब्रेकआउट होगा तब दोस्तों इसमें आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। एंड अब उसके बाद आप देख सकते हो इस वीक हम लोगों को पॉजिटिव कैंडल देखने के लिए मिल रहा है, तो ये स्टॉक्स में अगर इस लेवल का ब्रेकआउट होता है तो इसमें आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो, ठीक है। तो आप इस स्टॉक्स को वॉच लिस्ट में अभी भी रख सकते हो। तो नेक्स्ट जो हमने स्टॉक्स दिए थे ये था नेशनल एल्यूमिनियम, ठीक है। तो नेशनल एल्यूमिनियम की आप देख सकते हो ये जो स्टॉक्स है ये स्टॉक्स, ठीक है, इसको ब्रेकआउट करने के बाद अपसाइड गया एंड अगेन आप देख सकते हो रिटेस्ट किया। तो ये जो आपको रेड कलर का कैंडल देखने के लिए मिले इसी कैंडल्स में हमने एनालिसिस किए तो कितना अच्छा रिटेस्ट होने के बाद आप देख सकते हो ये स्टॉक्स अपसाइड मूवमेंट किया है। अगर हम मेज़र करेंगे कि ये स्टॉक्स वन वीक में कितना परसेंटेज का मूवमेंट दे दिया है तो आप देख सकते हो ये स्टॉक्स वन वीक में 18 परसेंट का मूवमेंट दे दिया है, राइट। तो नेशनल एल्यूमिनियम जो स्टॉक्स है काफ़ी अच्छा मूवमेंट दिया है। तो चलिए नेक्स्ट स्टॉक्स देख लेते हैं। तो नेक्स्ट जो हमने स्टॉक्स दिए थे यह था बैंक ऑफ बड़ौदा। तो बैंक ऑफ बड़ौदा आप देख सकते हो अपने आप को एक रेंज में होल्ड करा है। तो ये स्टॉक्स अगर इस रेंज का ब्रेकआउट देता है तभी आपको इसमें स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देखना है। तो ये स्टॉक्स को अभी भी आप अपने वॉच लिस्ट में रख सकते हो। तो हमने लास्ट जो स्टॉक्स दिए थे ये था एनएलसी इंडिया। तो ये स्टॉक्स में अभी तक ब्रेकआउट नहीं हुआ है। तो ये स्टॉक्स में जब इस लेवल का ब्रेकआउट होगा तभी आपको इसमें स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देखना है। तो ये स्टॉक्स को आप अपने वॉच लिस्ट में रख सकते हो, जब भी ब्रेकआउट देगा तभी आप इसमें स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। सो आई होप कि आपको क्लियर हो गया। तो चलिए अभी हम नेक्स्ट वीक के लिए बेस्ट स्टॉक्स को देख लेते हैं। सो फ्रेंड्स, आज का जो पहला स्टॉक्स है यह है वेदांता लिमिटेड और ये आप वीकली टाइम फ्रेम पे देख रहे हो एंड फिलहाल जो ट्रेड कर रहे हैं four hundred fifty eight point sixty rupees में। तो दोस्तों ये जो स्टॉक्स है चार्ट्स को हम जूम करके देखेंगे, लेकिन ओवरऑल चार्ट्स का पहले व्यू समझ लेते हैं, ओके। तो ये जो स्टॉक्स है ये स्टॉक्स एक रिवर्सल Breakout stocks है। हाँ, हो सकता है कि ये स्टॉक्स ऑलमोस्ट अपना ऑल टाइम हाई के पास आया है, बट जब कोई स्टॉक्स अपना स्विंग हाई को ब्रेकआउट देता है तो इस टाइप के ब्रेकआउट को रिवर्सल Breakout stocks बोलते हैं, राइट। तो आप देख सकते हो ये स्टॉक जो है जब इस लेवल का ब्रेकडाउन किया था, ठीक है, 2010 में, 2010 में इस लेवल का ब्रेकडाउन करने के बाद ये स्टॉक्स में थोड़े बहुत डाउनफॉल हुआ एंड अगेन ये स्टॉक्स ऑलमोस्ट अपना इस लेवल के पास गया है, राइट।
एंड अगेन आप देख सकते हो ये स्टॉक्स इस लेवल के पास तो गया है बट इस लेवल का ब्रेकआउट नहीं कर पाया। एंड फाइनली 2024 में ये स्टॉक्स ने अपना इस स्विंग हाई को ब्रेकआउट दिया है। मतलब कि ये स्टॉक 2010 से लेके 2024 14 इयर्स के बाद ये स्टॉक्स में हम लोगों को ब्रेकआउट देखने के लिए मिल रहा है, राइट। और ये स्टॉक्स को अगर आप देखोगे 200 SMA के ऊपर भी है। तो चलिए अभी हम चार्ट्स को जूम कर लेते हैं और ये लेवल्स को आप देख लीजिए जो कि है 430 से लेके 410 रुपीस का लेवल्स। ओके, तो चलिए चार्ट्स को हम जूम करके अभी देखते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये जो स्टॉक्स है, ये स्टॉक्स है, ये ब्रेकआउट कैंडल आपको देखने के लिए मिल रहा है। एंड ये स्टॉक्स काफ़ी टाइम से एक छोटा छोटा रेंज में अपने आपको काफ़ी टाइम से होल्ड किया, राइट। होल्ड करने के बाद ये स्टॉक स्लो एंड स्टडी अपना इस स्विंग हाई को ब्रेकआउट दिया है और ये ब्रेकआउट कैंडल आपको देखने के लिए मिला है। अगर हम इस ब्रेकआउट कैंडल्स की वॉल्यूम देखेंगे तो आप देख सकते हो जब प्राइस अपसाइड मूवमेंट कर रहा है तो इसका वॉल्यूम भी इसका साथ दे रहा है एंड ब्रेकआउट कैंडल्स की वॉल्यूम भी अच्छा है, राइट। तो ओवरऑल जो है स्टॉक्स का वॉल्यूम भी सही है। अगर हम इस स्टॉक्स के मंथली चार्ट्स को देखेंगे तो चलिए चार्ट्स को पहले नियरेस्ट में लाते हैं। तो आप देख सकते हो ये जो स्टॉक्स है, ये स्टॉक्स मंथली कैंडल में भी अपना जो इस लेवल है, इस लेवल को ब्रेकआउट दिया है। ऐसे तो मंथली कैंडल का क्लोजिंग नहीं हुआ है, बट आप देख सकते हो मंथली कैंडल भी इस लेवल का ब्रेकआउट देने के बाद इसी के ऊपर ट्रेड कर रहा है, राइट। तो ओवरऑल जो है मंथली कैंडल्स भी सही है। और अगर हम चार्ट्स को और नियरेस्ट में करेंगे तो आप देख सकते हो ये जो स्टॉक्स है काफ़ी नीचे से अपसाइड गया है एंड अपसाइड जाने के बाद इधर आपको एक पैटर्न्स भी दिखने के लिए मिल रहा है, जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम कप एंड हैंडल पैटर्न्स बोलते हैं। एंड इस पैटर्न्स का ब्रेकआउट भी हुआ है, राइट। तो दोस्तों ये जो स्टॉक्स है, ये स्टॉक्स को आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। ये जो आपको ब्रेकआउट कैंडल्स देखने के लिए मिले, इस ब्रेकआउट कैंडल्स की नेक्स्ट कैंडल में आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। अगर इसमें इस लेवल्स के पास मिलते हैं तो और भी अच्छा है, राइट। और दोस्तों जो वीकली स्विंग सेटअप के ऊपर आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए एट टू ट्वेल्व परसेंट आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए एंड आपका जो टारगेट होगा फर्स्ट टारगेट आपका ट्वेंटी परसेंट एंड उसके बाद और भी अपसाइड मूवमेंट दे देता है तो उस मूवमेंट का आप कैप्चर कर सकते हो। तो ये स्टॉक्स में आप one is to three and one is to four के हिसाब से आप देख सकते हो। तो चलिए अभी हम नेक्स्ट स्टॉक्स देख लेते हैं। सो फ्रेंड नेक्स्ट जो स्टॉक्स है यह है इंजीनियर्स इंडिया और ये स्टॉक्स आप वीकली टाइम फ्रेम पे देख रहे हो एंड फिलहाल जो ट्रेड कर रहा है two hundred seventy point fifteen rupees में। तो दोस्तों ये जो स्टॉक्स है, ये स्टॉक्स अपना ऑल टाइम हाई को ब्रेकआउट दिया है। तो आप देख सकते हो ये स्टॉक्स का ये ऑल टाइम हाई का लेवल आपको देखने के लिए मिल रहा है। तो ये स्टॉक्स पहले अपना एक ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट दिया था, ब्रेकआउट देने के बाद ये स्टॉक्स अपसाइड गया एंड अपना जो एक स्विंग हाई है इस स्विंग हाई को ब्रेकआउट दिया। तो दोस्तों ये स्टॉक्स काफ़ी बार मैंने आप लोगों के साथ एनालिसिस किए थे, बिकॉज ये स्टॉक जब इस लेवल का ब्रेकआउट दिया तभी मैं आप लोगों के साथ एनालिसिस किए थे, जब इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिया तभी भी आप लोगों के साथ एनालिसिस किए थे। एंड अगेन ये स्टॉक्स में हम लोगों को देखने के लिए मिला कि ये स्टॉक्स अपना ऑल टाइम हाई को ब्रेकआउट दिया है और ये स्टॉक टू हंड्रेड एस एम ए के ऊपर भी आपको देखने के लिए मिल रहा है, राइट।
तो दोस्तों अभी का जो कंडीशन है ये स्टॉक्स, ठीक है, इस लेवल का ब्रेकआउट देने के बाद एक बार इस लेवल का ब्रेकआउट फेल हुआ था, बट ये स्टॉक्स अपने आप को संभाल लिया एंड अगेन अपना ऑल टाइम हाई के पास गया है एंड अपना ऑल टाइम हाई को ब्रेकआउट दिया है, राइट। तो चलिए अभी हम चार्ट्स को जूम करके देखेंगे तो आपको क्लियर समझ में आएगा। तो जब स्टॉक्स इस लेवल का ब्रेकआउट देके अपसाइड गया, ठीक है, अगेन आप देख सकते हो ये स्टॉक्स में आपको ब्रेकआउट फेल देखने के लिए मिला, बट ये स्टॉक्स में इस जगह आपको देखने के लिए मिल रहा है ये हैमर कैंडल। और दोस्तों जो हैमर कैंडल होता है, बुलिश हैमर कैंडल, ये जब मार्केट का ट्रेंड अप ट्रेंड होता है तो अप ट्रेंड में ये हैमर कैंडल बहुत अच्छा से वर्क करता है। तो आप देख सकते हो ये स्टॉक जब इस लेवल पे आया, ठीक है, रिटेस्ट करने, तब इसमें ब्रेकडाउन हम लोगों को देखने के लिए मिल रहा है। उसके बाद हैमर कैंडल फॉर्म होने के बाद ये स्टॉक्स अगेन अपसाइड गया है एंड आप देख सकते हो ये स्टॉक जो है अभी इस लेवल का ब्रेकआउट दिया है और ये ब्रेकआउट कैंडल आप देख सकते हो, ठीक है। और ये जो आपको लेवल देखने के लिए मिला है, हमने दिखाया कि ये स्टॉक्स का ऑल टाइम हाई है, राइट। और दोस्तों अगर हम इस चार्ट्स को मंथली चार्ट्स में कन्वर्ट करेंगे तो मंथली में आप क्लियर देख सकते हो कि ये जो स्टॉक्स है, ये स्टॉक्स का ये ऑल टाइम हाई का लेवल आपको देखने के लिए मिल रहा है एंड मंथली कैंडल्स भी इसी लेवल जो आपको स्विंग हाई देखने के लिए मिल रहा है, इसी स्विंग हाई के ऊपर ही मंथली कैंडल भी ट्रेड कर रहा है। तो ये जो स्टॉक्स है ये स्टॉक्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, राइट। तो चलिए अभी हम इसका वीकली चार्ट्स देख लेते हैं। तो दोस्तों अगर हम स्टॉक्स के वॉल्यूम को देखेंगे तो आप देख सकते हो स्टॉक्स के वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा है और आप देख सकते हो प्राइस जब एक रेंज में था तो इसका वॉल्यूम भी कुछ खास, ठीक है, नहीं हो रहा था एंड जब price slow and steady upside movement कर रहा है तो इसका वॉल्यूम भी इसका साथ दे रहा है, राइट। तो इसका वॉल्यूम भी अच्छा है, राइट। तो ये स्टॉक्स में आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। ये जो आपको ब्रेकआउट कैंडल्स देखने के लिए मिल रहा है, इस ब्रेकआउट कैंडल्स की नेक्स्ट कैंडल में आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो एंड इस लेवल्स के नीचे आपको स्टॉप लॉस रखना है एंड टारगेट के हिसाब से आप one is to three and one is to four के हिसाब से आप देख सकते हो। सो नेक्स्ट जो स्टॉक्स है ये है आदित्य बिरला कैपिटल और ये वीकली चार्ट्स आप देख रहे हो एंड फिलहाल जो ट्रेड कर रहा है 223.50 रुपीज़ में। तो दोस्तों ये स्टॉक्स इधर ओपनिंग होने के बाद ये स्टॉक्स में आप देख सकते हो 2018 में काफ़ी ज़्यादा स्टॉक्स में गिरावट हुआ, राइट। एंड गिरावट होने के बाद अगेन ये स्टॉक्स इस जगह हाई लगाया, हाई लगाने के बाद 2024 में फाइनली ये स्टॉक्स ने इस लेवल का ब्रेकआउट किया है। और आप देख सकते हो इधर एक चार्ट पैटर्न्स भी फॉर्म हुआ जिसको हम बोलते हैं कप एंड हैंडल पैटर्न्स और ये स्टॉक 200 SMA के ऊपर भी आपको देखने के लिए मिल रहा है। तो चलिए चार्ट्स को हम जूम कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो ये जो स्टॉक्स है इस लेवल का ब्रेकआउट देने के बाद ये स्टॉक्स में हम लोगों को रिटेस्ट देखने के लिए मिला, राइट। तो अगर हम मेजर करेंगे इधर से ये स्टॉक्स जो है 20% का मूवमेंट देने के बाद ये स्टॉक्स में हम लोगों को रिटेस्ट देखने के लिए मिला। अगर हम स्टॉक्स के मंथली चार्ट्स को देखेंगे तो मंथली में आप देख सकते हो कि ये स्टॉक्स अपना मंथली कैंडल में भी इस लेवल का ब्रेकआउट दिया एंड बहुत अच्छा एक चीज़ है कि नेक्स्ट कैंडल आप देख सकते हो मंथली का नेक्स्ट कैंडल कितना अच्छा रिटेस्ट किया है। तो मंथली कैंडल में भी आपको देखने के लिए मिल रहा है कि ये स्टॉक्स का रिटेस्ट हुआ है। तो ये स्टॉक्स के अगर हम वॉल्यूम देखेंगे तो आप देख सकते हो स्टॉक्स के वॉल्यूम भी सही है। तो ये स्टॉक्स में आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो।
इस जो आपको कैंडल्स देखने के लिए मिले, इस कैंडल्स के नेक्स्ट कैंडल में अगर आप इसमें स्विंग अपॉर्चुनिटी लेते हो तो इस लेवल्स के नीचे आपका स्टॉप लॉस रहेगा। अगर आप इसमें कंफर्मेशन लेके स्विंग अपॉर्चुनिटी लेना चाहते हो तो दोस्तों जब ये स्टॉक्स इस लेवल का ब्रेकआउट देगा तभी आप इसमें स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। एंड जो कैंडल्स ब्रेकआउट देगा उसी ब्रेकआउट कैंडल्स के नीचे आप स्टॉप लॉस के हिसाब से देख सकते हो। तो ये स्टॉक्स को आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। एंड ये स्टॉक्स में अगर आप स्विंग अपॉर्चुनिटी लेते हो तो one is to three and one is to four के हिसाब से आप देख सकते हो। तो चलिए अभी हम नेक्स्ट स्टॉक्स देख लेते हैं। नेक्स्ट जो स्टॉक्स है ये है कनाडा बैंक और ये वीकली टाइम फ्रेम पे है। फिलहाल जो ट्रेड करे one hundred fourteen point fifty rupees में। तो ये जो स्टॉक्स है ये स्टॉक्स ब्रेकआउट देने के बाद अपने आप को होल्ड कर रहा है। तो चार्ट्स को हम जूम करके देखेंगे, लेकिन ओवरऑल चार्ट्स का व्यू पहले देख लेते हैं। तो ये जो स्टॉक्स है इस जगह हाई लगाया, आप अगर आप देखोगे तो ये स्टॉक्स का जो ऑल टाइम हाई है वन हंड्रेड सिक्सटी थ्री रुपीज़। तो ये स्टॉक्स ने इस जगह हाई लगाने के बाद आप देख सकते हो ये स्टॉक्स में काफ़ी फॉल हुआ। इधर सपोर्ट लेने के बाद इसी सपोर्ट लेवल को ब्रेकडाउन किया और ये जो ब्रेकडाउन किया 2011 में ब्रेकडाउन करने के बाद ये स्टॉक्स काफ़ी बार कोशिश किया अपना इस हाई को ब्रेकआउट देने में। आप देख सकते हो कितने बार इसी जगह इसने हाई लगाया। और ये स्टॉक्स को अगर आप देखोगे तो ये stocks lower high lower high बना के कंटिन्यू ये स्टॉक्स नीचे की तरफ आया है। एंड ये स्टॉक्स जो है इधर जो लो लगाया, अगर हम देखेंगे तो इस स्टॉक्स ने लो लगाया फिफ्टीन रुपीज़ का, फिफ्टीन रुपीज़ का लो भी लगाया। एंड अगेन ये स्टॉक्स काफ़ी अच्छा प्राइस एक्शन बना के फिर से ये स्टॉक्स अपना इस हाई के पास गया है। इस हाई के पास जाने के बाद 2024 में ये स्टॉक्स इस लेवल का ब्रेकआउट दिया और ये जब आपको लेवल देखने के लिए मिला 103 से लेकर 109 रुपीज़ का लेवल्स, मतलब कि 2011 से लेके 2024 दैट मीन 13 इयर्स के बाद ये स्टॉक्स ने इस लेवल का ब्रेकआउट दिया और ब्रेकआउट देने के बाद अपने आप को इसी जगह होल्ड करा है। और ये स्टॉक 200 एसएमई के ऊपर भी आप देख सकते हो। तो चलिए चार्ट्स को अभी हम जूम करके देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो ये जो स्टॉक्स है ये स्टॉक्स ठीक है इस लेवल का ब्रेकआउट करने के बाद काफ़ी टाइम से अपने आप को इसी जगह होल्ड भी कर रहा है। अगर हम इस स्टॉक्स के मंथली चार्ट्स देखेंगे तो मंथली में भी आप देख सकते हो ये स्टॉक्स ने अपना इस स्विंग हाई को ब्रेकआउट देने के बाद मंथली कैंडल में भी ये स्टॉक्स जो है इसी जगह कितना अच्छा से रिटेस्ट लिया, राइट। और दोस्तों ये स्टॉक्स का अगर हम वॉल्यूम देखेंगे तो आप देख सकते हो स्टॉक्स का वॉल्यूम भी सही है। तो ये स्टॉक्स में अगर आपको स्विंग अपॉर्चुनिटी लेना है तो इस कैंडल्स की नेक्स्ट कैंडल में अगर आप स्विंग अपॉर्चुनिटी लेते हो तो इस लेवल्स के नीचे आपका स्टॉप लॉस रहेगा। अगर आप इसमें कंफर्मेशन लेके स्विंग अपॉर्चुनिटी लेना चाहते हो तो दोस्तों इस लेवल का जब ब्रेकआउट होगा तब इसमें आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। एंड टारगेट के हिसाब से आप one is to three and one is to four के हिसाब से आप देख सकते हो। सो फ्रेंड एक दो स्टॉक्स है यह है जीपीपीएल और ये वीकली चार्ट्स आप देख रहे हो एंड फिलहाल जो ट्रेड कर रहा है two hundred ten point fifty rupees में। तो दोस्तों ये जो स्टॉक्स है ये स्टॉक्स एक रिवर्सल Breakout stocks है। ये स्टॉक्स ने अपना स्विंग हाई को ब्रेकआउट देने के बाद अपने आप को इसी रेंज में इस लेवल्स के ऊपर अपने आप को होल्ड कर रहा है। तो ये स्टॉक्स का अगर हम फुल चार्ट्स को देखेंगे तो आप देख सकते हो ये स्टॉक्स ने हाई जो लगाया टू हंड्रेड सिक्सटी रुपीज़ का हाई लगाने के बाद ये स्टॉक्स में हम लोगों को फॉल दिखने के लिए मिला, राइट।
तो अगर हम इस जगह चार्ट्स को जूम करके देखेंगे तो ये स्टॉक्स जो है इस जगह काफ़ी बार सपोर्ट लिया एंड इसी सपोर्ट लेवल को जब ब्रेकडाउन किया तब काफ़ी बार ये स्टॉक्स ने इसी सपोर्ट लेवल पे रेजिस्टेंस भी फेस किया, बट ये स्टॉक्स इस लेवल को ब्रेकआउट नहीं कर पाया एंड ये स्टॉक्स में काफ़ी ज़्यादा फॉल हम लोगों को देखने के लिए मिला, राइट। तो अगर हम देखेंगे कि ये स्टॉक्स ने लो जो लगाया, ठीक है, फोर्टी फाइव रुपीज़ का लो भी लगाया एंड उसके बाद फाइनली आप देख सकते हो ये स्टॉक्स इस लेवल का ब्रेकआउट दिया है। तो जब ये स्टॉक्स में फॉल हुआ 2015 में, 2015 से लेके ये स्टॉक 2024, दैट मीन्स आफ्टर 9 इयर्स के बाद ये स्टॉक्स ने इस लेवल का ब्रेकआउट दिया है और ये स्टॉक 200 एसएमई के ऊपर भी आप देख सकते हो। तो चलिए चार्ट्स को हम जूम करके देखते हैं। तो ये स्टॉक्स जब इस लेवल का ब्रेकआउट किया तो आप देख सकते हो काफ़ी टाइम से ये स्टॉक्स अपने आप को होल्ड भी कर रहा है। एंड अगर हम इस स्टॉक्स का वॉल्यूम को देखेंगे तो आप देख सकते हो स्टॉक्स के वॉल्यूम भी सही है। जब प्राइस अपसाइड मूवमेंट कर रहा है तो इसका वॉल्यूम भी इसके साथ दे रहा है, राइट। तो चलिए स्टॉक्स के मंथली चार्ट्स भी देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो ये स्टॉक्स के मंथली कैंडल्स आपको देखने के लिए मिल रहा है। जब इस स्विंग हाई का ब्रेकआउट दिया तो मंथली कैंडल्स भी कितना अच्छा से इसी जगह रिटेस्ट भी कर रहा है, राइट। तो दोस्तों मंथली चार्ट्स भी ओवरऑल जो है इसका सही है। तो ये स्टॉक्स को आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। ये जो आपको कैंडल्स देखने के लिए मिल रहा है, ठीक है, इस कैंडल्स की नेक्स्ट कैंडल में आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो, या फिर जब ये स्टॉक्स इस लेवल का ब्रेकआउट देगा तभी आप इसमें स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो। एंड इसमें, ठीक है, इस कैंडल्स के नेक्स्ट कैंडल में अगर आप इसमें स्विंग अपॉर्चुनिटी लेते हो तो इस लेवल्स के नीचे आपका स्टॉप लॉस होगा। एंड अगर इस लेवल का ब्रेकआउट होने के बाद आप इसमें स्विंग अपॉर्चुनिटी लेना चाहते हो तो जो कैंडल ब्रेकआउट देगा उस ब्रेकआउट कैंडल्स के नीचे आपको स्टॉप लॉस रखना है। तो ये स्टॉक्स को भी आप स्विंग अपॉर्चुनिटी के लिए देख सकते हो।
सो फ्रेंड्स, आई होप कि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गया है। और लास्ट में मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहती हूँ, इस वीडियो में मैं जो भी स्टॉक्स आप लोगों के साथ एनालिसिस किया इसमें मेरे खुद के एनालिसिस और मेरे खुद के ओपिनियंस है। तो जब भी आप कोई भी स्टॉक में इन्वेस्टमेंट करते हो उसके पहले आप जरूर एनालिसिस कीजिएगा, उसके बाद ही इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। सो आई होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्प हो रहा है। अगर वीडियो हेल्प हो रहा है तो वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, और कोई भी कन्फ्यूजन है वीडियो रिलेटेड तो नीचे आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और अगर आप मेरे चैनल में नए हो so please subscribe my channel and hit the bell icon. So मिलता है नेक्स्ट ऐसी कोई लर्निंग वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a good day.